विधेयक के पक्ष विपक्ष में बात कर रहे थे उस दरमियान आप
क्या कहेंगे सर इस पर?
मैंने तो वैसी कोई बात ही नहीं की और न मैंने कोई अपने मन से कोई बात कहा। मैंने तो मात्र यही कहा कि जो माननीय मुख्यमंत्री जी के ऊपर जो घटना घटा है उससे हम लोग काफ़ी दुखी हैं, हम दुखी हैं, हमारी पार्टी दुखी है, यही तो मात्र है। और उसके बाद मैंने कहा कि माननीय मुख्यमंत्री जी जो तीन दिन पहले लखनऊ गए और जिस तरह की तस्वीरें अखबार में छपी है, जिसको देख हमने दिखाया, अब इस पर इतना अगर आपत्ति हो तो पहले पेपर वाले पर उनको करना चाहिए, प्रिंट मीडिया पे करना चाहिए, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर उनको शोकॉज करना चाहिए, उनके ऊपर अपना मानहानि का मुकदमा दायर करना चाहिए। अगर इतना ही उनको अगर लग रहा था कि यह फोटो एकदम नागवार है, ये फोटो दिखाने लायक नहीं है, तो पहले तो अखबार वाले से ही ना हमने फोटो लिया होगा, अपने तो हम गए नहीं थे कैमरा लेकर के, यही तो बात है। और जहाँ तक निलंबन और नहीं निलंबन करने की बात है, अरे भाई उन लोगों की मेजोरिटी है, उन्हीं के सभापति हैं, उन्हीं के उपसभापति हैं, उन्हीं के विधानसभा अध्यक्ष हैं, किसी को भी निलंबित कर सकते हैं। उस दिन आपने देखा होगा हमारे मैडम राबड़ी देवी जी को भी उन्होंने कहा, क्या कहा कि उनका आचार समिति में मामला जाएगा। उन्होंने क्या कहा, आप सब कुछ बोल जाइए तो मंजूर है, आप चारा घोटाला बोलते हैं, आप कैदी नंबर बोलने लगते हैं तब आपत्तिजनक नहीं है, लेकिन अगर आपके सही बात को जो अखबारों में छपा है, जो प्रिंट मीडिया में छपा है, जो इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया में आ रहा है, अगर उस बात को रखा जाए सदन में तो वो गड़बड़ है। क्या बात है भाई, ऐसा दुरंगा नीति कहीं चलता है क्या? आप पहले भी जानते होंगे कि बिहार में दो तरह का कानून चलता है। अगर कोई 20-25 हजार घूस ले ले उसके डांड में रस्सा लगा करके लोग थाना तक ले जाता है, और किसी को अगर पकड़ा जाए 50 लाख रुपया नगद तो उसको चिकन कबाब खिला करके उसको थाना से जमानत दिया जाता है। कोई नई बात है क्या? और उसी का तो परिणाम है। आपको तो ये भी देखना चाहिए ना कि जो कल मुख्यमंत्री के साथ घटना घटा तो सिक्योरिटी पर्सन क्या कर रहे थे। जब आपका यह हाल है कि कोई साधारण व्यक्ति बिना किसी आर्म्स का और बिना किसी रोक टोक का सीधे गया और मुख्यमंत्री के ऊपर में मिसबिहेव किया, तो ये तो आपका फेलुअर है कानून का। जो लगातार राष्ट्रीय जनता दल बताती है कि यहाँ विधि व्यवस्था नाम का कोई चीज़ नहीं है, ई गवर्नेंस नाम का चीज़ नहीं है, आप जीरो टॉलरेंस की बात करते हैं, किसान मारा मारा फिर रहा है और आप बात उल्टी करते हैं, और अगर सदन में रखा जाए तो आपको कहा जाता है कि आपको निलंबन। तो भाई देखिए, ये चलने वाला नहीं है। और भाई अगर इसी तरह चलाना है सदन तो हम लोग की जरूरत क्या है? हम लोग को सदैव के लिए निलंबन कर दें या ऐसा कानून बना दें कि जब तक नीतीश बाबू की सरकार रहेगी विपक्ष का कोई आदमी सामने नहीं बैठेगा। सही है, हमको मान्य है।
जाँच के लिए भी आचार समिति।
निलंबन को लेकर आप कुछ
जांच समिति को दे दे। मैंने गलत क्या बोला नियमावली मेरे लिए सिर्फ बना है कि उनके लिए भी बना है? नियमावली उलटे देखें ना, कहाँ लिखा हुआ है कि कोई बात अगर अखबार में निकला हुआ है उसको बात आप सदन में नहीं बोल सकते हैं? कहाँ निकला हुआ है नियमावली में? हमसे अरे भाई बहुत कानून के विद लोग बैठे हुए हैं, हम लोग चरवाहा विद्यालय के आदमी हैं, आप कॉन्वेंट विद्यालय के आदमी हैं, तो बताइएगा ना कि कहाँ नियमावली में लिखा हुआ है कि जो प्रिंट मीडिया में आया, जो इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया में आया, अगर उस चीज़ को अगर उजागर करते हैं अगर सदन में तो वो गलत होगा।